अस्सलाम अलेकुम स्टुडेंट्स वेलकम बेफ टोवर अलाइन क्लासिक और आज के वीडियो में हम देखिए हमारा चेप्टर नंबर 6 स्टार्ट करेंगे आज से उपन्टो लिनक्स ना मुनबूत कमांड उसका पार्ट 1 तो जिसा मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि हमारा सिलेबस ज्यूवर जब्ड़ हमनों घ्वाईट करना चाहे तो चार फार्टमर्ट होगा उसमें पहला पार बनेगा यह हमाते दो 20 से के दो चो हुआ रखे बार मारा सिलेबस का बनेगा वह होगा सिंसिंप्र्डियो वाल ज हो चुक है उसके बाद थर्ड जो पार्ड बनेगा आपका वो बनेगा Ubuntu Linux के जो कमांड से Command Line Interface CALI जिसको कहेंगे उसका बनेगा और लास्ट में जो तोथा पार्ड बनेगा वो होगा हमारा database के साथ काम करना open office base के अंदर database में table कैसे बनाना हो उसमें data के entry कैसे करना डेटा में update करना हो पुछ delete करना हो तुवेरी केसे बना है वो सब चीज़ों उस step तक में हम लोग देखेंगे ठीक है तो आज समय के start करेंगे Ubuntu Linux में मुर्भूत Command तो बेसिकलिए Ubuntu Linux है क्या Ubuntu Linux क्या जैसा हमारा Windows है Windows मारे computer की system है वेसा ही Ubuntu भी क्या है एक computer की system ठीक है अब Ubuntu Linux में क्या देखने है अभी Ubuntu Linux जो है वो दोनों चीज़े सपोर्ट करता है अब जो computer के दोनों चीज़े कुन से होती है युजर में इंटरफेस होता है यानि कि जो यूजर अपनी साफ से computer को चलाए उसमें दो चीज़े होता है एक होती है CLI और दूसरा होता है GUI CLI मतलब command line interface command line interface मतलब उसके अंदर जो भी हम computer को देंगे कुछ भी मतलब जो हम काम करते हैं क्या करते हैं माउस का keyboard का सबका यूज करते हैं जबके CLI command line interface में क्या होगा उसमें हम लोग only keyboard का यूज करेंगे उसमें माउस का cursor आए गए निए उसमें को जो भी कीज़ करनी है वह हम keyboard से computer को command देंगे इसका दूसरा नमे character user interface क्या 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 आए ग्राफिकल यूज करेंगे क्लिक करेंगे माउस करेंगे माउस करेंगे हम लोग फिर चाहिए अब जो उबंटो वह दोनों चीज़र सबूर्ट करता है एक तो दो क्या करेंगे सब्सक्राइब करेगा command line interface और GUI मतलब graphical user interface अब क्या क्या है जो है command line interface या character user interface CUI तो वह होता है बिसकलि अपने movie में देखा होगा तो आपको इस ततर की screen दिखेगी कभी गाइब इसमें यूज़ और कम्राइबं पूरी बेक्राउन में ब्लेग होती हो और उसको वाइच कलर में कुछ तो वह होता है है कि हमारा क्या क्या होगा है इसमें हमको जो भी काम करना है जो सब्सक्राइब क्या क्या है विंटोस में स्टार्ट मेनु में जाते हैं वहाँ पे लिखते हैं क्या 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 करना है हमको हरे किस्ट के लिए लोगाउट करने के लिए हेल्फ के लिए लिए हमको अलग लग कमांड देने हैं अब वो कमांड केसे बनाने कमांड केसे काम करेंगे अंदर में अंदर और कमांड के लिए हमको syntax क्या follow करने होगी syntax होती है हर चीज के लिए programming करते हम लोग तुसके लिए syntax होती है कि पहले यह चीज आएगी उसके बाद यह चीज आएगी तो वैसे कमांड में syntax कोंची कोंची अप्लाए करेंगे टोटल चार चेप्टर है हमारे हमारे इस हमारे इस Ubuntu Linux के बेस के ऊपर ठीक है आच्छे स्टाट करेंगे चेप्टर नंबर 6 तो स्टाटिंग में हमारे सब फर्स्ट टोपिक है कमांड लाइन इंटरफेस इतले के CLA नो परी जाए इसका फुल फॉर्म भी आपके एक्जाम के लिए आएंगे टोश्यन है CLA का फुल फॉर्म कमांड लाइन इंटरफेस उबुन्टू लिनक्स तरावती कम्प्यूटर सिस्टम में उप्योग करता एक वाद लोगिन था है एक पच्छी से कमांड लाइन इंटरफेस अथ्वादो ग्राफिक यूजर इंटरफेस नो उप्योग करी नहीं कम्प्यूटर साथ सब्सक्राइब कम्यूनिकेशन करी सके चाहिए कमिन जिसे कभी स्टार्टिंग न था भी लिनक्स दो है कॉम्प्यूटर की सिस्टम उबुन्टू लिनक्स उसमें दोनों चीज़े सपोर्टेड है CLIB है वो, Command Line Interface भी और GUIB ग्राफिकल यूजर इंटरफेस भी है वो ठीक है अब जैसे यूजर अगर कॉम्प्यूटर में लोगिन होगा सिस्टम के अंदर तो वो CLIB भी यूज करके कॉम्प्यूटर सी बातकीज कर सकते हैं या तो फिर ग्राफिकल यूजर इंटरफेस का यूज करके भी वो कॉम्प्यूटर सी सभूआ का मतलब कम्यूनिकेशन कर सकता है आप अन्ने इंटरफेस अगर जेना छे अने ते बनने ना पोता ना उपयोगो छे दोनों के अलग-अलग कुछ यूज है कमांड लाइन इंटरफेस आपने उची कार्या श्रमता साथ है Linux नी साथी शक्ति नो उपयोग करवा दे छे यह कमांड लाइन इंटरफेस होगा वो सिक्युल्की सिक्यूरिटे की बात कर और ग सब्सक्राइब करना है कि कमांड याइन जिसके हमारा सी एमडी होता है विंडोस के अंदर अपने देखा होगा इसमें और अलग अलग कमांड देखे हम अपना काम कर सकते हैं तो बीसले Harbor, अगर हमके इससे Command देने हैं, अगर हम लasında क्या करेंगे, टर्मीनल को स्टार्ट करना होगा लीनउक्स के अंदर हमको अगर Command देने हैं, तो Command किसी प्रफेस को स्टार्ट करने के बाद, उसके अंदर हमको Command देने होगी हैं तो वो प्रोग्राम कौन से हैं तो वो प्रोग्राम में टर्मीनल लिनॉक्स के अंदर। तो वो टर्मीनल को स्टाट किसे करना है तो ग्राफिकल इंटरफेस मां कमաnd-Line Console कमाnd-Line Console खुलवा चैंवे लिनक्स मां टर्मीनल नामनी विंडोव आपकोमा आवे चे क्या लिखा है command line console जाने के जहां पर हम लोग command देंगे हमारे तो उसको खुलने के लिए हमको terminal को start करना होगा तो terminal start करने के लिए हमारे पास दो option है terminal window खुलवा हमाटे सबसे पहला option एक्सेसरीस में जाके terminal पे click करना है आपको जिसे हमारे windows में start menu होता है वेसे Linux के अंदर क्या होगा application menu तो application menu में आपको जाना है उसके बाद एक्सेसरीस में जाना है और उसके बाद terminal पे click करना है आपको तो क्या होगा command line का जो terminal होगा आपका फुल जाएगा और अगर यह नहीं करना हमारे पास shortcut किये जिसके लिए shortcut किये हमको use करने है control plus alter plus t control plus alt plus t यह shortcut किये terminal start करने के लिए यह भी IMP version अपके exam में कभी आता है कि terminal start करने के लिए shortcut कि कोई थी use करने है तो control plus alt plus t अब जिसे हम लोगे start करेंगे तो वेसे हमको एसी कुछ line जीएग जो आपको दीख रहे है यह एक्स वाइजेट एड़रेट उबुन्टू पॉलन फिर टिल्ट की साइन है और डॉलर की साइन है ठीक है यह Linux नो command prompt जर्शावेश है अब command prompt मतलब क्या command prompt मतलब वो line जहाँ पे हम लोग command देंगे terminal start होगे हमारा अब हम लोग command type करेंगे keyboard से जहाँ पे हम लोग command देंगे ना उस line को बोलेंगे command prompt अब command prompt जो होगा उसमें total 3-4 चीज़ हमको देखनी है सबसे पहले x y z जो लिखा है ना उसके बद एड़रेट की साइन है उसके बद ubuntu लिखा हुआ है तो वो सब चीज़े क्या है वो देखेंगे अभी तो तेमा प्रथम शब्द उप्योग करता नू ना मतलए के user name होई चे x y z जो लिखा है सबसे पहले वो क्या है जो भी system use कर रहा है अपने system उस system के user का नाम क्या है user name उप्योग करता नू नाम होई चे पच्छी एड़रेट नू चिंहा होई चे अन्य एड़रेट चिंहानी पाचर system नू नाम दर्चावाए चे क्या लिखाए एड़रेट मतलब क्या एड़रेट के बाद जो चीज़ लिखी है Ubuntu तो Ubuntu क्या बता रहा है Ubuntu system का नाम बता रहा है तो Ubuntu नाम की system में XYZ user के या भी login है सबसे पहले user name उसके बाद add the left की sign और उसके बाद system का नाम अब यहां पे एक चीज़ जान देनी के सामन यहीं चे तम्हें तमारी mood इटले के home director इन आथी चार्या शरू करता हो तेथी तेज चिंहान दर्शावाए छे अब यहां पर जो typing mistake हो यहां पर कि अगर जैसे अब यहां पर डिरेक्टरी एक वर्ड जो है वह आपके लिए नया है बट आप यूज करते हैं उसका भी जैसे कि हमारे windows में folders होते हैं अलग-अलग हम लोग क्या करते हैं बहुत सरी फाइल होची उसका मुठा के एक फोल्डर के अंदर रख देते हम लोग जो फोल्डर होता है उसको हम लोग लीनक्स में कमांड लाइन में बोलेंगे हम लोग उसको डिरेक्टरी ठीक है अब जिसे ही आपने स्टार्ट किया ना भी जैसे के एक्सवाइज एड्डर अगया यहां पर इसका मतलब क्या आई आप अभी अपने हम डिरेक्टरी के अब जो भी है एप्यों करता है जो बी मुनि जो भी यूजर है वो क्या कर सकता है अब कमिण डोविके समोद करवा मतले कि है कम्थ 17 मतलब क्या मतलब करना किसी बी इसको और क्रोड़ करना कूछ अब मैंने अपने computer में कुछ command दिया ठीक है इसका अपने computer को एक काम सो पाया भी एक काम दिया हुआ है उसको तो इसको वह काम complete करना है तो वह यह command मुलभूत लिए प्रोग्राम होई छे जा अपने जा अपने कोई चुकस कार्य पार पाड़े छे ना कोई एक काम जो हमने दि अपने कमांड दिया तो कमांड जो है वो computer को सीरी सीरी समझ में नहीं आएगा वह command को computer पढ़ते को उस language में उसको convert करना पड़ेगा तो वह convert करना काम जो भी करेगा उसको भी करेगा हम लोग शेल एक command language interpreter छे जे command आपे छे अने शिविकार छे अने तेनों अर्थखटन करें छे क्या लिखा जे आपे command जो देगा command को accept भी करेगा और command को वह समझेगा भी अर्थखटन भी करेगा और अपे इल सूचना मुझे अमल करवा माटे तेमच परिलाम दरच्छावा माटे करनल साथे परामर्ष क आपने जो भी command दिया उसको execute करना उसको अमल करना और उसका जो भी output तैयाद होगा वह output आपको स्क्रीन पर दिखाना करनल की स्क्रीन पर आपको दिखाना तो वह सब काम कुन करेगा आपका शेल ठीक है बलग-बलग system के उपर क्या है जिसे के मेरा computer है मेरा बाजन में भी एक computer है तो दोनों पर शेल की संख्या जो है वो difference हो सकते है के में अंदेट लुसे के में अटल फयर थाड शेल उस बाजन में तीन शेल भी हो सकती है और टो वह सक्षिक है दो वैसे है तो वे सिस्थम के लिए सेल किया कि आपके है यह ऊसली में तीन में एक लिनक्स चाहते हैं उपलब दिक इतला प्रेचलिट शेल आम उजब अच्छा अब जो कॉमन यूज होते हैं शेल तो वह शेल कॉंसे है तो टूटल चाफ शेल जो मुस्ट कॉमन यूज हो निस सबसे पहला है बॉन शेल उसका शॉट फॉर्म होगा एस एच उसके बाद सी शे यह चाफ सेल जो है हमारे वह मुस्ट कॉमन यूज होते हैं वोगन तो लिनक्स का अंदर कमांड लाइन के उपर ठीक है